जय Hind, welcome to today exam classes. दोस्तों आज है 30 November 2021। तो आज के इस वीडियो में हम 30 November के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के सवाल बनेंगे उन सभी सवालों को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे, क्योंकि दोस्तों करंट अफेयर्स के सवाल हैं जो आपके आने वाले कॉम्पिटिशन एग्जाम जैसे राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी, आरएएस, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल या यूपीएससी जैसे एग्जाम के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर होते हैं। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और करंट अफेयर्स के सभी सवालों को जरूर याद करें। और इस वीडियो के लास्ट में एक सवाल अभ्यास के तौर पर आपसे भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है, इसलिए इन सभी सवालों को पहले जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, भारत सरकार ने अभी हाल ही में महानरेगा योजना के तहत कितने करोड़ रुपए से अधिक राशि आवंटन किया है? तो ऑप्शन है दस हज़ार करोड़ रुपए से अधिक, तेरह हज़ार करोड़ रुपए से अधिक, आठ हज़ार करोड़ रुपए से अधिक या पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए से अधिक। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी हाल ही में भारत सरकार ने 25 November 2021 को महानरेगा योजना के तहत दस हज़ार करोड़ रुपए से अधिक राशि को आवंटन किया है। और केंद्र सरकार ने वित्त वर्ष 2021 और 22 के लिए उक्त फंड आवंटन में पिछले वर्ष की तुलना में बजट में अनुमान के अनुसार 18% की वृद्धि की है। यानी पिछले वर्ष की अवधि के तुलना में अब की बार महानरेगा में 18% अधिक के हिसाब से दस हज़ार करोड़ रुपए की राशि को आवंटन किया है। और ये किसने किया है? वो क्या है? भारत सरकार ने। तो इसका सही जवाब कौन सा जाएगा? ऑप्शन ए, यानी भारत सरकार ने हाल ही में महानरेगा योजना के तहत दस हजार रुपये करोड़ से अधिक राशि को आवंटन किया है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा है, आईआईटी रुड़की ने 25 November को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो ऑप्शन है एक सौ इकहत्तरवां, एक सौ चालीसवां, एक सौ पचपनवां या एक सौ पिचहत्तरवां। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी हाल ही में आईआईटी रुड़की ने अपने ब्रिटिश साम्राज्य में स्थापित किए गए संस्थान के 25 November को एक सौ पिचहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया था। और दोस्तों आपको बता दें कि आईआईटी रुड़की की स्थापना है वो अठारह सौ सैंतालीस में ब्रिटिश समाज के प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज के रूप में की थी और जिसका नाम है वो उन्नीस सौ चौपन में Thompson college of civil engineer के रूप में बदला गया था। यानी आईआईटी रुड़की की स्थापना कब हुई थी? वो हुई थी अठारह सौ सैंतालीस में, अठारह सौ, जिन्होंने हाल ही में 25 November को अपना एक सौ पिचहत्तरवां दिवस मनाया है।
अगला नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन है, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड का अध्यक्ष निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन है विवेक जौहरी, राहुल सचदेवा, अनिल अग्निहोत्री या मोहन सेठ। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी हाल ही में वरिष्ठ नौकरशाही विवेक जौहरी को केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड यानी सीबीआईसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। किसको नियुक्त किया गया है? विवेक जौहरी को, जिनको हाल ही में केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के रूप अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है। और वे एम अजीत कुमार की जगह लेंगे, जिनका कार्यकाल है इस महीने के अंत में पूरे होने वाला है। यानी इसका सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी विवेक जौहरी हैं, जिसको हाल ही में केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट अगला चौथा क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ ने किस देश में कोरोना वायरस का खतरनाक वेरिएंट ओमिक्रॉन खोजा है? तो ऑप्शन है रूस में, दक्षिण अफ्रीका में, जापान में या फ्रांस देश में। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन ने दक्षिण अफ्रीका में तेजी से फैल रहे कोरोना वायरस के खतरनाक वेरिएंट जिसका नाम है कोमिक्रॉन, ओमिक्रॉन को खोजा है। और ओमिक्रॉन का वेरिएंट का जो वैज्ञानिक नाम है वो रखा है B point one point one point five two nine रखा गया है, जो इसका वैज्ञानिक नाम है। दोस्तों ये सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप जरूर याद रखिए। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना वायरस का खतरनाक वेरिएंट है वो दक्षिण अफ्रीका में खोजा है। नेक्स्ट अगला पांचवा क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने निम्न में से किस राज्य में दुनिया का सबसे ऊंचा 141 मीटर रेलवे ब्रिज का निर्माण कर रहा है? तो ऑप्शन है असम राज्य में, झारखंड राज्य में, मणिपुर राज्य में या तमिलनाडु राज्य में। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है सी यानी भारतीय रेलवे है जो मणिपुर राज्य में दुनिया का सबसे ऊंचा 141 मीटर रेलवे ब्रिज का निर्माण कर रहे हैं। कहाँ पे कर रहे हैं? मणिपुर राज्य में। और दोस्तों आपको बता दें कि यह पुल है जो 111 किलोमीटर लंबे जिरीबाम इम्फाल रेल परियोजना का हिस्सा है। और भारतीय रेलवे ने यह महत्वाकांक्षी योजना राजधानी मणिपुर को देश के ब्रॉड गेज नेटवर्क से जोड़ेगी। और ये है वो वर्ल्ड रिकॉर्ड के एक एक सौ उनचालीस मीटर पुल बना हुआ है, उसका रिकॉर्ड तोड़कर अब 141 मीटर ये पुल है वो अपने अब भारत के मणिपुर राज्य में बन जाएगा। कहाँ बन जाएगा? मणिपुर राज्य में विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज बन जाएगा।
अगला नेक्स्ट छठा क्वेश्चन है, अमृतसर के परमजीत सिंह ने तिब्लिसी यानी जॉर्जिया में खेले जा रही विश्व पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में उनपचास किलो भार वर्ग में कौन सा पदक जीता है? तो ऑप्शन है रजत पदक, स्वर्ण पदक, कांस्य पदक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी अमृत सिंह के परमजीत ने तिब्लिसी जॉर्जिया में खेली जा रही पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है। नेक्स्ट अगला सातवां क्वेश्चन है, किस राज्य की कैबिनेट ने पहली साइबर तहसील बनाने का प्रस्ताव पास किया है? तो ऑप्शन है बिहार राज्य ने, मध्य प्रदेश राज्य ने, तमिलनाडु राज्य ने या असम राज्य ने। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी मध्य प्रदेश राज्य है जिन्होंने मध्य प्रदेश राज्य के मंत्रिमंडल या कैबिनेट ने राज्य में साइबर तहसील बनाने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इसके बाद मध्य प्रदेश है वो साइबर तहसील वाला देश का पहला राज्य बन जाएगा। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी मध्य प्रदेश राज्य की कैबिनेट ने देश की पहली साइबर तहसील बनाने का प्रस्ताव को पास किया है। तो दोस्तों ये थे 30 November 2021 के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के सवाल। उम्मीद करता हूँ ये सवाल आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार भी आए तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में एक अब सवाल है अभ्यास के तौर पर, जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो आज का अभ्यास सवाल है, दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर किसे घोषित किया गया था? तो दोस्तों हाल ही में दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर किसे घोषित किया गया था? तो ऑप्शन है बीजिंग शहर को, लाहौर शहर को या पटना शहर को या अपने दिल्ली शहर को। तो इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर बताइए। और इन सभी सवालों का पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।